हेलो, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि फार्मूला टैब में function library Group में Financial Function को कैसे किया जाता है। तो इसको यहाँ पे हम करेंगे। अगर हम एक बाइक लेना चाहते हैं और उस बाइक को हम लोन के ज़रिए लेना चाहते हैं और एक्सेल में हम ये जानना चाहते हैं कि उस लोन की मंथली इंस्टॉलमेंट कितनी होगी, मंथली इंटरेस्ट कितना देना पड़ेगा और लोन का मंथली मूलधन कितना होगा, ये सब हम Financial Function के द्वारा निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले हम ये समझेंगे कि पीएमटी क्या होता है, आईपीएमटी क्या होता है, पीपीएमटी क्या होता है। तो यहाँ पे हम पीएमटी के बारे में जानेंगे। तो पीएमटी फंक्शन में हम जो हर महीने की जो इंस्टॉलमेंट भरनी होती है उसको पीएमटी फंक्शन के द्वारा निकालते हैं। इसके बाद है आईपीएमटी। आईपीएमटी फंक्शन में हम महीने का जो इंटरेस्ट भरना होता है उसको हम यहाँ पर निकालते हैं। इसके बाद है पीपीएमटी। तो पीपीएमटी में जो मंथ का मूलधन, जिसको प्रिंसिपल बोला जाता है, भरना होता है उसको पीपीएमटी फंक्शन के द्वारा निकाला जाता है। यहाँ पे हमने एक बाइक लोन पे ली हुई है, तो उसका लोन अमाउंट जो है एक लाख है और उसमें जो इंटरेस्ट रेट है यहाँ पे फाइव परसेंट है और लोन पीरियड इन ईयर ये है थ्री ईयर कि तीन सालों में ये लोन यहाँ पे देना है। इसके बाद यहाँ पे हम इसकी मंथली इंस्टॉलमेंट यहाँ पे निकालेंगे, इसके बाद मंथली इंटरेस्ट निकालेंगे, इसके बाद मंथली प्रिंसिपल यहाँ पे हम निकालेंगे। तो ये जो बाइक लोन पे ली हुई है इसकी जो मंथली इंस्टॉलमेंट यहाँ पे बनी हुई है यहाँ पे दी गई है two thousand nine hundred ninety seven, ये इसकी मंथली इंस्टॉलमेंट है। इसमें जो इंटरेस्ट रेट है वो है फोर हंड्रेड सिक्सटीन रुपीज़ यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद है इसमें प्रिंसिपल कितना लगा हुआ है यहाँ पे, वो लगा हुआ है यहाँ पे टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड एटी। तो पीएमटी, आईपीएमटी और पीपीएमटी इसको यहाँ पे कैसे निकाला जाता है, इसको निकालने के लिए पहले इसको डिलीट करेंगे। ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद यहाँ पे हम फार्मूला लिखेंगे। तो फार्मूला जो स्टार्ट किया जाता है वो इक्वल टू साइन से स्टार्ट किया जाता है। इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे पीएमटी। पीएमटी यहाँ पे आ जाएगा, इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे। यहाँ पे दिया गया है रेट, तो यहाँ पे हम रेट भरेंगे। तो रेट यहाँ पे दिया गया है इंटरेस्ट रेट, ये देखो फाइव परसेंट यहाँ पे दिया गया है। तो इस सेल के ऊपर फाइव परसेंट सेल के ऊपर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद ये देखो इस सेल का नेम यहाँ पे आ जाएगा बी फोर, ये बी कॉलम है और फोर ये रो है, बी फोर आ गया। आने के बाद मंथली इंस्टॉलमेंट यहाँ पे देना जाते हैं, तो इसको डिवाइड करेंगे ट्वेल्व से, यहाँ पे ट्वेल्व ये लिखा।
इसके बाद कॉमा, ये देखो आगे दिया गया कॉमा, यहाँ पे रेट के बाद कॉमा है, कॉमा लगाया। इसके बाद है एन पर। एन पर का मतलब यहाँ पे ये होता है कि नंबर ऑफ पीरियड्स, तो नंबर ऑफ पीरियड्स यहाँ पे दिए गया है, यहाँ पे ये थ्री कि कितने सालों के अंदर ये लोन हमने देना है। यहाँ पे इस सेल के ऊपर क्लिक करेंगे तो सेल पे क्लिक करने के बाद ये देखो बी फाइव यहाँ पे आ जाएगा, ये बी कॉलम है और फाइव रो है, ये आ जाएगा यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे मंथली निकालना है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ये मल्टीप्लाई यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ट्वेल्व मंथ ये देखो ये भरा। इसके बाद आगे फिर यहाँ पे कॉमा ये लगाएंगे, कॉमा लगाया, कॉमा लगाने के बाद यहाँ पे पीवी दिया हुआ है। पीवी का मतलब ये होता है कि प्रेजेंट वैल्यू, तो प्रेजेंट वैल्यू कितना लोन है ये देखो, ये जो है एक लाख, ये प्रेजेंट वैल्यू है। यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये आगे दिया गया है एफ बी और टाइप, ये जो स्क्वायर ब्रैकेट में लिखा हुआ है ये ऑप्शनल होता है, अगर हम इसको नहीं भी लिखेंगे तब भी यहाँ पे मंथली इंस्टॉलमेंट निकल के आ जाएगी, तो इसको हम यहाँ पे नहीं लिखेंगे। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे मंथली इंस्टॉलमेंट यहाँ पे आ जाएगी, लेकिन ये माइनस में आ रही है, तो इसको प्लस में करने के लिए फिर यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। ये देखो डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे पीएमटी के आगे यहाँ पे नेगेटिव चिन्ह लगाएंगे। ये देखो नेगेटिव ये चिन्ह लगाया, ये लगाने के बाद हम एंटर प्रेस करेंगे, तो एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे ये देखो जो माइनस में वैल्यू आ रही थी वो यहाँ से चली जाएगी। ये देखो ये जो वैल्यू यहाँ पे निकल के आई वो आई यहाँ पे two thousand nine hundred ninety seven. तो ये हमारी यहाँ पे मंथली इंस्टॉलमेंट निकल के आ गई। इसके बाद आईपीएमटी में हमें कितना इंटरेस्ट देना पड़ेगा उसको यहाँ पे निकालेंगे। तो उसको निकालने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और इक्वल टू साइन यहाँ पे लगाएंगे। इक्वल टू साइन लगाने के बाद आईपीएमटी ये लिखेंगे, आईपी, ये देखो ये नीचे आ गया आईपीएमटी, यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, आईपीएमटी यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है रेट, तो रेट यहाँ पे फाइव परसेंट है, यहाँ इस सेल पे हम क्लिक करेंगे तो ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा बी फोर। इसके बाद इसको डिवाइड करेंगे, ये डिवाइड किया ट्वेल्व से, ये ट्वेल्व से डिवाइड किया, डिवाइड करने के बाद यहाँ पे कोमा ये लगाएंगे और इसके बाद यहाँ पे दिया गया पर, तो मंथ वाइज हम यहाँ पे निकालेंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट मंथ ये लिखेंगे, वन लिखा, वन लिखने के बाद फिर आगे यहाँ पे पर के बाद यहाँ पे दिया हुआ है कोमा, ये कोमा लगाएंगे। इसके बाद है एन पर नंबर ऑफ पीरियड्स, ये यहाँ पे दिया गया है थ्री ईयर, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद मंथ वाइज निकाल रहे हैं तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ये मल्टीप्लाई ट्वेल्व से किया, ट्वेल्व के बाद कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद आगे दिया गया यहाँ पे पी वी, पी वी का मतलब है प्रेजेंट वैल्यू, तो प्रेजेंट वैल्यू यहाँ पे एक लाख है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये यहाँ पे बी थ्री आ गया, ये कॉलम है बी थ्री कॉलम, यहाँ पे कॉलम नेम आ गया। आने के बाद इसके बाद यहाँ पे ये जो स्क्वायर ब्रैकेट में दिया गया है एफ बी ओ टाइप, ये ऑप्शनल है, इनको हम यहाँ पे नहीं लेंगे। इसके बाद यहाँ पे ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे, तो एंटर प्रेस करने के बाद तो यहाँ पे ये जो वैल्यू है ये नेगेटिव में आ रही है, इसको यहाँ पे सही करेंगे। तो यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, डबल क्लिक करने के बाद इक्वल टू के बाद यहाँ पे माइनस चिन्ह लगाएंगे, ये देखो ये लगाया। इसके बाद एंटर प्रेस किया, तो यहाँ पे ये जो फोर सिक्सटीन यहाँ पे रुपीज़ आए, ये हमें फर्स्ट मंथ में ये इंटरेस्ट यहाँ पे देना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे हम पी पी एम टी यहाँ पे निकालेंगे कि मूलधन कितना यहाँ पे देना पड़ेगा। तो यहाँ पे इसको निकालने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद इक्वल टू साइन लगाएंगे। इसके बाद पी पी एम टी ये देखो नीचे आ गया, ये यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबसे पहले दिया गया है रेट, तो रेट है यहाँ पे फाइव परसेंट, यहाँ पे क्लिक करेंगे ये सेल पे, ये सेल, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा बी फोर। इसके बाद इसको डिवाइड करेंगे, ये डिवाइड किया ट्वेल्व से। इसके बाद कोमा लगाएंगे, कोमा लगाने के बाद यहाँ पे पर दिया गया है फर्स्ट मंथ का यहाँ पे हम निकालेंगे, तो यहाँ पे वन लिखेंगे। वन लिखने के बाद फिर कोमा लगाएंगे, कोमा लगाने के बाद आगे दिया गया है एन पर नंबर ऑफ पीरियड्स यहाँ पे दिया गया है, तो ये है यहाँ पे थ्री। यहाँ पे इस सेल पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये बी फाइव यहाँ पे आ जाएगा, ये देखो बी फाइव यहाँ पे दिया गया है, ये आ जाएगा। इसको यहाँ पे मंथ वाइज निकालना है तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ये मल्टीप्लाई ट्वेल्व से करेंगे। ट्वेल्व लिखने के बाद फिर यहाँ पे कोमा लगाएंगे, ये देखो आगे कोमा यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद यहाँ पे प्रेजेंट वैल्यू ये पी बी ये लिखेंगे, तो यहाँ पे एक लाख है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो बी थ्री यहाँ पे आ जाएगा, ये बी थ्री ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद आगे ये ऑप्शनल है एफ बी ओ टाइप, तो इसको हम यहाँ पे नहीं लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पे ब्रैकेट को बंद करेंगे, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे, तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये नेगेटिव चिन्ह यहाँ पे आ रहा है, तो इस चिन्ह को यहाँ से हम हटाएंगे, यहाँ पे डबल क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे इक्वल टू के बाद हम माइनस चिन्ह ये लगाएंगे, ये देखो। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे, तो ये जो यहाँ पे पी पी एम टी ये जो है यहाँ पे जो मूलधन आएगा यहाँ पे ये आ जाएगा टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड एटी, ये यहाँ पे मूलधन आ जाएगा। इसके बाद अगर ये जो डेसिमल की वैल्यू है यहाँ पे अप्रोक्सीमेट इसको रखना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और होम टैब पे जाएंगे और यहाँ पे डिक्रीज डेसिमल यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो ये अप्रोक्सीमेट यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी। इसके बाद इसको भी हटाएंगे, यहाँ पे इसको भी डिक्रीज डेसिमल ये किया, ये अप्रोक्सीमेट वैल्यू आ गई। इसके बाद इसको भी यहाँ पे अप्रोक्सीमेट वैल्यू रखेंगे, ये डेसिमल हटाया, ये अप्रोक्सीमेट वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद हम ये चेक करना चाहते हैं कि जो हमारी मंथली इंस्टॉलमेंट है यहाँ पे 2997 यही है कि कोई और वैल्यू तो नहीं है। तो इसको चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, ये IPMT यहाँ पे 417 इसको ऐड करेंगे और PPMT ये 2580 इसको ऐड करेंगे। तो इसको ऐड करने के लिए यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इक्वल टू साइन यहाँ पे यूज़ करेंगे, इक्वल टू साइन आ गया। इसके बाद इस सेल पे क्लिक करेंगे, ये देखो ये सेल यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद प्लस और ये इसको PPMT इसको ऐड करेंगे, ये PPMT। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ भी ये 2997 ये जो है PMT यहाँ पे निकल के आ जाएगा। इसका मतलब यह है कि IPMT और PPMT यहाँ पे हमने ये सही निकाली हुई है, क्योंकि ये दोनों वैल्यू यहाँ पे ये वैल्यू और ये PMT वाली वैल्यू, तो ये वैल्यू यहाँ पे सेम आ रही है। तो इसका मतलब ये है कि ये मंथली जो इंस्टॉलमेंट है हमें 2997 ये इंस्टॉलमेंट हमें मंथली देनी पड़ेगी। तो इस वीडियो में हमने फाइनेंशियल फंक्शंस में PMT function, IPMT function और PPMT function के बारे में जाना। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।